हलो दोस्तों नानम हुमत कैसर और आप देख रहा हैं स्टड़ी चैनल उत्तर प्रदेश में नई प्रात्मिक सिक्षक भरती को लेकर छातर काफी समय से संघर्स कर रहे हैं मांग चाहें वो ट्वीटर पर हो या फिर सरकों पर हो लगतार छातर अपना अभियान चला रहे हैं ट्वीटर पर लाखो लाखो ट्वीट हुए लेकिन जब इन छातरों की किसी ने नहीं सुना तो छातरों ने सरकों पर उत्रा 22 जून से ये चात लगातर S.E.R.T. पर धरना कर रहे थे और बीच बीच में बड़े धरने भी हो रहे थे इसी बीच चातरों को उपर लाठी चार्ज भी हुई पुलिस ने अभधर बेवहार भी किया और कल के डेट में दोस्तों एक बड़ा धरना पदर्शन S.E.R.T. पर देखने को मिला जहां पर पुलिस ने बलपुरुवक चातरों को हटाया कईयों को चोटे भी आई कई तो बेहोश भी हो गए सिख्षक भरती में कई सारे मामले चल रहे हैं 69,000 में आरक्षड में गरवडी का आरोप सरकार पर लगाया जा रहा है और इसका विरोध हो रहा है MRC किस तरह से लागू किया गया इस पर विरोध है इसी चातरों को काफी इसमें नुकसान हुआ है लेकिस सरकार का ये कहना है कि सब कुछ हमने नियम के तहत ही किया है इसी बीच अर्शटर 500 की जो 22-23,000 सीटे खाली थी उसे 69,000 में जोड़े जाने को लेकर चातरों ने काफी लंबा संगर्स किया लेकिन इस पर साफ साफ बेसिक्षा राजमंत्री जॉक्टर सतीस चंदिवेदी जी ने कह दिया कि पिछली भरतियों की जो सीटें है वो दूसरी भरती में नहीं जोड़े जा सकती और यही सेम बात अपर मुख सेचिव उत्तर प्रदेश्क ने भी कहा था तो जो 68,500 की 22-23,000 सीटें हैं वो 90,000 में नहीं जुड़ने वाली है यही सच्चाई है बेसिक्षा राजमंत्री हो या फिर अधिकारी हो सबके यही बयान आ रहे हैं इसी के साथ बेसिक्षा मंत्री ने यहीं कहा कि सिक्षक भरती में ठेकेदारों से दूर रहें अभ्यरती सरकार को बदनाम करने के लिए कुछ राजनीतिक दलों ने युवाओं से इकठा किया चंदा यहां पर दोस्तों एक राजनीतिक ब्यान डॉक्टर सतीष चंदिवेदी जी ने दिया है और कहीं न कहीं जो सिक्षक भरती का मामला है विपक्ष भी उठा रहा है चाहें वो आमाधिपार्टी के संजय सिंग हो या फिर कॉंग्रेस की प्रियांकागादी हो लगातार ये लोग इस पर बात कर रहे हैं ट्वीट कर रहे हैं तो सरकार के उपर प्रेसर जरूर है और रोजगार को लेका सरकार की चारों तरफ से किरकिरी हो रही है में मुद्धा यहां पर यह है दोस्तों कि आप लोग नई सिक्षक भरती की तयारी में जूड़ जाएए क्योंकि यहां पर दोस्तों सिक्षामंत्री जी ने कहा है कि आप लोगों से अपील है कि आप लोग घ ग्यापन नौकरी के लिए आएगा तब आप लोग आवेदन करिएगा सड़कों पर धरना ना करें पिछली भरतियों की जो सीटे हैं वो नतर जारे में नहीं जोड़ी जा सकती हैं यह कानूनी रूप से नहीं हो सकता और उन्हें कहा कि आप लोग घर जाएए नई भरती की त जान दिया था कि 69,000 पूरा होते ही वो नई भरती की तैयारियों में जूड़ जाएंगे 69,000 के थर्ड काउंसलिंग में चैनित अभरतियों को न्यूकती 23 जुलाई को मिल जाएगा यानि कि दोस्तों नतर जा सिक्षभरती अप पूरी तरह से कंप्लीट हो गई अब वो अधिकारी हो या नेता हो संकेत मिलने सुरू हो गए है नई सिक्षभरती का अभी कुछ दिन पहले ही कोई भी नई सिक्षभरती को लेकर बयान नहीं दे रहा था लेकिन सरकार के उपर प्रेसर पड़ा है चात्रों ने काफी मजबूती के साथ अपना मांग रखा है अगले चात्रों को जो या नहीं मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी ये तो बड़ा सवाल है ये समय ही बताएगा लेकिन भरती ये लोग शुरू जरूर करने वाले हैं तो तैयारियों में आप लोग जाएगा अब ये कितने पदों पर भरती होगी ये अभी क्लियर नहीं है 50,000, ये क्याओन 55,000, 75,000, 97,000 या एक लाग लेकिन एक भरती आ सकती है और अपना जो संघर्स है इसे जारी रखना है मांग को अभी भी मजबूती के साथ रखना है जब तक की विग्यापन इसका ना आ जाए क्योंकि बयान तो इससे पहले भी बहुत बार आए हैं चाहे वो मु साथ का भरोसा नहीं क्या सकता है साथी साथ नों यह भी कहा कि मेरिट की आलहार पर भरती की जाएगी यानि कि जो 40% प्लस 60% वाला फॉर्मूला है यह अभी भी लागू रहेगा जो 40% अकैडमिक जूटता है इसमें 10% हाई स्कूल 10% इंटरमीडियर 10% ग्रेजुएशन और भरती कराय जाने की तयारी फिलहाल चल रही है बागी बहुत सार अचातर अकैडमिक का विरोध भी करते हैं कुछ हात इसका सपोर्ट भी करते हैं आप लोगों की क्या राय है कॉमेंट सेक्षन में आप अपनी राय जरू दीजिएगा और नई भरती की तयारी में आप करा दे जाएगी अगर आपने भी तक हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो कर देजी वहाँ पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है लिंक डिस्क्रिप्सन बॉक्स में और पिन कॉमेंट में दिया गया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करन करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अगर दबा लेजिएगा ताकि आपको हमारे सब भी वीडियोच के नोटिफिकेशन मिलते रहें थैंक्स और वाचिंग